प्रदेश में विधानसभा चुनाव और राज्यसभा चुनाव की तैयारियां जोरों पर हैं। ऐसे में kiran chaudhary के इस्तीफे और राज्यसभा चुनाव को लेकर haryana विधानसभा अध्यक्ष Gian Chand Gupta का बयान सामने आया है। Gian Chand Gupta ने कहा है कि kiran chaudhary ने खुद अपना इस्तीफा दिया है और उनके त्यागपत्र को स्वीकार कर लिया गया है। आपको बता दें कि कांग्रेस ने तीन बार kiran chaudhary के विरुद्ध दलबदल कानून के तहत याचिका लगाई थी, जिसमें से दो याचिकाओं को रद्द कर दिया गया था। तीसरी याचिका पर कार्रवाई अभी चल रही है। Gian Chand Gupta ने kiran chaudhary के राज्यसभा जाने के मुद्दे पर भी कहा कि यह फैसला पार्टी हाईकमान करेगा।
kiran chaudhary जी का त्यागपत्र स्वयं उन्होंने खुद आकर के मुझे दिया और वो मैंने स्वीकार कर लिया है। जहां तक उससे अगला प्रश्न है राज्यसभा में जाएंगी या नहीं जाएंगी, इसका निर्णय पार्टी हाईकमान करता है। हमारा सेक्रेटेरिएट जो विधानसभा सेक्रेटेरिएट है, पूरी तरह से राज्यसभा के चुनाव प्रक्रिया को पूरा करने के लिए तैयार है। हर प्रकार के इंतजामात हमने कर दिए।
वहीं विधानसभा अध्यक्ष ने कहा कि बीजेपी छत्तीस बिरादरी की पार्टी है, कांग्रेस जाति जनगणना के पीछे पड़ी हुई है। जाट भी हमारे बहुत बड़े सपोर्टर हैं। सुभाष बराला पहले से ही राज्यसभा सदस्य हैं, इसलिए जाटों को बदनाम करने का प्रयास कांग्रेस कर रही है। ज्यादातर किसान हमारे जाट भाई हैं और जितना काम किसानों के लिए बीजेपी ने किया, इतना काम किसी ने नहीं किया।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी छत्तीस बरादरी की पार्टी है। कभी हमने जातिवाद को लेकर के कभी ना हमने मांग की है। और ये ये जो लोग हैं कांग्रेस पार्टी, ये तो जाति जनगणना की बात करने के जाति के अनुसार जनगणना कराई जाए। हमने कहा है कि हम छत्तीस बरादरी की पार्टी है, सबको साथ लेकर के चलते हैं। जाट भी हमारे बहुत बड़े सपोर्टर हैं। हमारे राज्यसभा के अंदर सुभाष बराला जी पहले ही यहाँ से मेंबर पार्लियामेंट बन करके चले गए हैं। तो इसलिए जाट तो आज उनको बदनाम करने का प्रयास किया जा रहा है जाटों। देखिए, किसान जो है, ज़्यादातर जाट कम्युनिटी के लोग किसान हैं। किसानों का जितना फ़ायदा, किसानों के लिए जितना ज़्यादा काम भारतीय जनता पार्टी ने किया है, शायद कांग्रेस ने पिछले पचास साल के अंदर नहीं किया। अभी जो सारा जो मुआवजा था, फसलों का मुआवजा, कांग्रेस पार्टी ने लगभग ग्यारह सौ पचास करोड़ रुपए दिया, हमने दस हज़ार पाँच सौ करोड़ रुपया दिया। उनसे सौ गुना का मुआवजा हमारी पार्टी ने किसानों को दिया। किसानों के खाते के अंदर सीधा पैसा एंटी सीधे उनके अकाउंट्स के अंदर पैसा लाने का काम किया तो भारतीय जनता पार्टी ने किया। तो इसलिए अब भी किसान भी समझ चुके हैं कि कांग्रेस पार्टी झूठे और झूठ बोल करके लोगों को गुमराह करने का प्रयास करती है।
कांग्रेस के प्रचार प्रसार को लेकर भी Gian Chand Gupta ने तंज कसा और कहा कि कांग्रेस लोगों को गुमराह करने के लिए तथ्यहीन प्रचार प्रसार कर रही है और पोस्टर लगा रही है, जिस पर चुनाव आयोग को एक्शन लेना चाहिए। वहीं टिकट बंटवारे को लेकर भी कहा कि जल्द ही चुनाव समिति की बैठक होगी। हालांकि अंतिम निर्णय हमारा पार्लियामेंट्री बोर्ड करता है, वो जो भी निर्णय लेगा वही अंतिम होगा और जिताऊ उम्मीदवारों को ही मैदान में उतारा जाएगा।
बिल्कुल, देखिए, लोकसभा चुनाव के अंदर जिस प्रकार से कांग्रेस पार्टी ने ओ बी सी को, जो हमारे एस सी वोटर को मिसगाइड करने का, मिसलीड करने का, एक भ्रम फैलाने का एक प्रयास किया और कुछ लेवल तक वो सफल भी हुए। लोगों के अंदर ये भ्रम फैलाया गया कि अगर नरेंद्र मोदी जी की तीसरी बार सरकार बन गई या उनके आंकड़ा इतना आ गया तो ये संविधान को बदल देंगे, संविधान की, और हैंडबिल बांटे गए। और उसके बाद ये भी कहा गया कि अगर संविधान जो के अंदर आरक्षण है वो ख़त्म हो जाएगा तो आपके बच्चों को रोज़गार नहीं मिलेगा, नौकरी नहीं मिलेगी। इस प्रकार का भ्रम कांग्रेस पार्टी के द्वारा फैलाया गया और मैं समझता हूं कि अब लोग जान चुके हैं, लोग पहचान चुके हैं कांग्रेस की चालों को। इस प्रकार के हथकंडे जो हैं वो चुनाव के समय अपनाते हैं, लेकिन अब प्रदेश की जनता कांग्रेस की चालों में आने वाले नहीं है, गुमराह होने वाले नहीं।
बहरहाल विधानसभा चुनाव को लेकर प्रदेश में हलचल तेज हो गई है। प्रचार प्रसार भी लगातार जोर पकड़ता जा रहा है और टिकट लेने वालों की होड़ भी लगनी शुरू हो गई है। देखना दिलचस्प होगा कि कितने विधायकों का टिकट कटता है और किसे पार्टी मैदान में उतारती है। लेकिन एक बात तो तय है कि प्रदेश में चुनाव आने वाले समय में और भी दिलचस्प हो जाएगा। SuryaSamachar के लिए चंडीगढ़ से रवि चंदेल की रिपोर्ट।